Competition Hub के वीडियो लेक्चर में स्वागत है स्टूडेंट्स। आज हम लोग फिजिक्स के चैप्टर दर्पण को डिस्कस करेंगे, मिरर्स को डिस्कस करेंगे, जो कि एग्जामिनेशन के दृष्टिकोण से काफ़ी महत्वपूर्ण है। साथ के साथ इस वीडियो लेक्चर में हम लोग इस चैप्टर से रिलेटेड, इस कॉन्सेप्ट से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी करेंगे, जो कि प्रीवियस ईयर के किसी न किसी एग्जामिनेशन में पूछे गए हैं। तो आइए वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो को शुरू करने से पहले आप लोगों को बताना चाहेंगे कि अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें, सो दैट कि आपको कंपटीशन एंड प्रिपरेशन से रिलेटेड वीडियो टाइम से मिल पाए। तो आइए शुरू करते हैं। पहला हमारा दर्पण किसे कहते हैं। बेसिकली दर्पण होता क्या है, तो दर्पण इसके वर्ड जो है स्फेयर, गोलिया, गोलिया दर्पण जो है बेसिकली किसे कहते हैं। तो गोलिया दर्पण इट इज़ नथिंग बट जब आप किसी गोले, किसी गोले के एक छोटे से टुकड़े को कट कर लोगे, जब किसी गोले को आप छोटे से टुकड़े को कट कर लोगे तो ये क्या बन जाता है, जब ये, और वो, वो जो गोला है वो बेसिकली किसी कांच के गोले से है ना, किसी कांच के गोले से अगर आप छोटा सा टुकड़ा कट कर लोगे तो ये बेसिकली मिरर का रूप ले लेता है। कैसे, जैसे अगर आप, आप जो गोला होता है बेसिकली इसका एग्जाम्पल ले सकते हो। सपोज कि आपके पास जो क्रिकेट वगैरह खेलते हो उसमें जो बॉल होते हैं, बॉल टाइप का होता है, उसी टाइप को शेप को क्या कहते हैं, गोला स्फेयर बोलते हैं, ठीक है। तो अगर आप स्फेयर को कट कर दोगे, जैसे इस पार्ट को मैंने कट किया तो ये कैसा दिखेगा, ऊपर वाला हिस्सा ये कुछ ऐसा दिखेगा, ये कुछ ऐसा दिखेगा, है ना, ये कुछ ऐसा दिखेगा, है ना, ये कुछ ऐसा दिखेगा, ऐसा। तो ये कुछ स्फेयर, ये जो कुछ इस टाइप से दिखेगा। तो ये जो है ना बेसिकली एक मिरर्स का रूप लिया। अब इसी में अलग-अलग टाइप के प्रकार होंगे, है ना। तो आइए इसको डिफिनेशन को देखते हैं। पहला क्या है, गोलीय दर्पण किसे कहते हैं। तो गोलीय दर्पण का डिफिनेशन है, गोलीय दर्पण उस दर्पण को कहते हैं जिसका परावर्तन सतह किसी खोखले गोले का एक भाग है। आपने देखा ही कि ये किसी खोखले गोले, होलो स्फेरिकल मिरर्स का एक छोटा सा टुकड़ा, इसको हमने कट किया था तो इसी का भाग होती है। यह प्रायः कांच के टुकड़े को रजतित, रजतित मीन्स सिल्वर्ड करके बनाया जाता है, तो उसे खो, खोखले गोले का भाग होता है। सिल्वर्ड क्या होता है बेसिकली, अगर ये ग्लास का टुकड़ा है, ये, ये क्या है, ग्लास का टुकड़ा है, तो अगर इससे हम लाइट पास करेंगे तो ये सिंपली, ये ग्लास अगर पारदर्शी, ग्लास तो आप जानते ही हो पारदर्शी है, तो इससे लाइट आएगी सिंपली पास कर जाएगी, इस पर इमेज नहीं बन पाएगा, रिफ्लेक्शन नहीं हो पाएगा। लेकिन रिफ्लेक्शन कराने के लिए, यानी कि प्रकाश को इससे टकराने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, किसी एक सतह को, किसी दोनों सरफेस में, या तो इनर वाला सरफेस या आउटसाइडर वाला सरफेस को आपको एक तरह से सिल्वर करना पड़ेगा, एक कलर, कलर पेंट करना होगा, सो दैट कि अगर कोई लाइट यहाँ से आए तो इससे टकरा करके वापस रिफ्लेक्ट करे, ना कि उससे पास कर जाए, ठीक है। तो ऐसा ना हो, इस वजह से एक साइड को क्या किया जाता है, सिल्वर किया जाता है। तो इसके आप प्रकार को देखते हैं। गोलीय दर्पण दो, गोलीय दर्पण, जो दर्पण होते हैं उसके कितने प्रकार होते हैं। तो पहला है हमारा गोलीय, गोलीय दर्पण दो प्रकार के होते हैं। पहला है अवतल दर्पण। गोलीय दर्पण गोलीय दर्पण जो होते हैं दो प्रकार के होते हैं, पहला है हमारा अवतल दर्पण, दूसरा होते हैं उत्तल दर्पण। तो फर्स्ट जो है इसको इंग्लिश में कनकेव मिरर कहते हैं, अवतल दर्पण को है ना अवतल दर्पण। यदि गोलीय दर्पण का वक्रता केंद्र परावर्तन सतह की ओर हो तो दर्पण अवतल दर्पण कहलाता है। अवतल दर्पण मीन्स इसका जो इसका जो सरफेस होगा ना, ये सरफेस जो जिससे गोलीय दर्पण का वक्रता केंद्र, वो वक्रता केंद्र इसको कहते हैं ना अंदर। ये आगे हम लोग इस सारे चीज़ का वक्रता केंद्र किसे कहते हैं, पोल किसे कहते हैं, ये सारे चीज़ का डिफिनेशन जस्ट इसके बाद कॉन्टेक्स्ट में देखेंगे, ठीक है। तो वक्रता केंद्र ऐसे समझें कि ये जो है ना, ये स्फेयर, स्फेयर के इनसाइड वाला जो ये जहाँ से राउंड हो रहा है, इसके अंदर वाला पोर्शन में कुछ वक्रता केंद्र होता है, ठीक है। तो वक्रता केंद्र के और इसकी सतह हो, तो ये देखो वक्रता केंद्र है और इसके अंदर की सतह, इनर सरफेस जो है ना, इनर सरफेस इसी इस ये जो है ना यहाँ पे रिफ्लेक्शन होगा और बाकी बाहर वाला जो पोर्शन होगा वो सिल्वर्ड होगा, सिल्वर्ड होगा, ठीक है। उसको रंगा रंगे रहेंगे, सिल्वर्ड किए रहेंगे, ठीक है, रजतित रजतित रहेंगे। तो इस टाइप के मिरर को क्या कहेंगे, कॉनकेव मिरर कहेंगे। That means अवतल दर्पण। और कॉनकेव जो है ना, इस वर्ड को आप ऐसे भी याद कर सकते हो, जैसे बहुत सारे बच्चे को ये कंफ्यूजन भी होती है, तो आप ऐसे याद रखो केव, केव जो है ना, केव वर्ड से आप ऐसे इसको रिलेट कर सकते हो। केव मीन्स होता है गुफा, है ना, गुफा। तो ये इस टाइप के मिरर में देखो आपको अंदर की तरफ गुफा बन रहा है ना, ऐसा बन रहा है, ऐसा बन रहा है ना, ऐसा ऐसा देख रहे हो, ये अंदर की तरफ गुफा टाइप का बन रहा है। तो इस टाइप के जो मिरर होंगे, इसका अंदर का सरफेस है, तो इस टाइप के जो मिरर होंगे उसको हम कॉनकेव मिरर कहेंगे। यहाँ कॉनकेव वर्ड से आप इसको रिलेट कर सकते हो, तो कन्फ्यूजन नहीं होगी, ठीक है। इसके फिगर की आप देखें तो ये फिगर आप इसको इसमें क्लियरली विजिबल है। इसमें आप देखें, इसमें क्या है कि एक स्फेयर है, स्फेयर का भाग है, बाहर से कलर मैंने बताया भी था कॉनकेव में बाहर से कलर्ड होते हैं, सिल्वर्ड होते हैं, रजतित होते हैं, और इनर वाले सरफेस पे क्या होता है, रिफ्लेक्शन होता है, ठीक है। इस इनर वाले सरफेस पे रिफ्लेक्शन होता है, ठीक है, कॉनकेव। तो कॉनकेव मिरर में इनर वाले सरफेस पे क्या होता है, रिफ्लेक्शन होता है, ठीक है। इसका उपयोग है ना, अवतल दर्पण का डिफिनेशन हम लोगों ने जान लिया। इसका उपयोग क्या होगा, what is the use of concave mirror. तो इसका यूज जो होता है सोलर कुकर में, दूसरा परावर्तन दूरबीनों में, परावर्तक दूरबीनों में, हजामती दर्पण के रूप में जो नाई वगैरह यूज करते हैं, ठीक है, सर्च लाइट में, सर्च लाइट में कान, नाक, गला आदि के जांच करने में, और है नेक्स्ट है आ, मोटर कार के हेडलाइट में, मोटर कार के हेडलाइट में इसका यूज़ किया जाता है। मोटर कार के हेडलाइट वगैरह को देखोगे कि बाहर की तरफ उभरे रहते हैं और अंदर की तरफ जो लाइट लगे रहते हैं इस पर पड़ते हैं, इस पर पड़ते हैं लाइट, ठीक है। तो उस केस में भी इसका यूज़ किया जाता है, ठीक है। उसमें देखना एक स्फेयर टाइप का बना रहता है हेडलाइट वगैरह को जब आप टच करोगे तो वो क्या है, स्फेयर टाइप का बना रहता है, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा उत्तल दर्पण, कॉन, इसको इंग्लिश में बोलते हैं कॉनकेव, कॉन्वेक्स मिरर। क्या? कॉन्वेक्स मिरर। यदि गोलीय दर्पण का वक्रता केंद्र, ये जस्ट अपोजिट होगा किसके, उत्तल दर, अवतल दर्पण के अपोजिट में होगा।
मतलब इसके जो सतह होंगे ये बाहर के तरफ़ होंगे, है ना? ये वक्रता वक्रता जो केंद्र है उसके अपोजिट डायरेक्शन में that is बाहर बाहर के साइड में होंगे, ठीक है? तो इसको देखते हैं इसके डेफिनेशन को। यदि गोलीय दर्पण का वक्रता केंद्र परावर्तन सतह के विपरीत ओर हो, विपरीत परावर्तन सतह के विपरीत ओर हो, यानी कि ये परावर्तन सतह ये है जहाँ पे रिफ्लेक्शन होगा, है ना? ये सरफेस, इसी सरफेस पे रिफ्लेक्शन होने वाला है बाहर वाले तो इसके अपोजिट डायरेक्शन में that means अंदर की तरफ़ इसका सेंटर होगा, ठीक है? तो इसे दर्पण को उत्तल दर्पण कहा जाता है, इंग्लिश में बोले तो कन्वेक्स मिरर कहते हैं। इसके उपयोग क्या है? इसके use of concave convex mirror क्या है? मोटर कार के मोटर कार के साइड मिरर के रूप में, साइड मिरर जो पीछे के चीज़ों को देखने के लिए यूज़ किया जाता है, साइड मिरर गाड़ी के साइड में। सोडियम परावर्तक लैंप में। तो वो सोडियम लाइट्स वगैरह जो है ना, सोडियम लाइट्स वगैरह देखते हुए कि बड़े बड़े जब कोई चीज़ आयोजन वगैरह होते हैं तो उसमें आप एक बड़े लाइट्स को जलाते हैं ताकि बड़े पैमाने पे हम प्रकाश उत्सर्जन कर सकें। तो ऐसे केस में इसका यूज़ किया जाता है किसका? कॉन्वेक्स लेंस का, सॉरी कॉन्वेक्स मिरर का। नेक्स्ट है हमारा वक्र सतह पर परावर्तन, है ना? Reflection on curved surface. Curved जो है ना, ये कर्व मुड़ा हुआ सब सरफेस है, इस पे कैसे रिफ्लेक्शन टेक्स प्लेस लेगा। तो अवतल दर्पण के केस में आपको जैसा कि पता हो कि जो रिफ्लेक्शन सरफेस होंगे वो अंदर अंदर की ओर होंगे। तो अंदर की ओर में जब आप पैरेलल लाइट को पैरेलल लाइट को गुजारोगे, जितने भी पैरेलल लाइट जाएँगे तो वो रिफ्लेक्ट होकर के फोकस से पास आउट होंगे। अब फोकस किसे कहते हैं, ये हम लोग आगे जब डिफिनेशन परिभाषाएँ देखेंगे तो उसमें सारे चीज़ को डिस्कस करेंगे। तो अभी ध्यान रखो कि फोकस से पास आउट होंगे, यानी पैरेलल रे जितने भी आएँगे, पैरेलल रे जितने भी आएँगे कॉनकेव मिरर के केस में ये सारे फोकस से पास आउट हो जाएँगे, ठीक है। और कॉन्वेक्स जो लेंस है, उत्तल दर्पण, उत्तल दर्पण में जैसे जैसा कि मैंने आपको बताया कि जो सरफेस जो होंगे रिफ्लेक्शन सरफेस वो आउटसाइड की तरफ होंगे, वक्रता केंद्र के अपोजिट डायरेक्शन में होंगे, यानी कि ये साइड होंगे। तो इससे जब भी आप पैरेलल रे पास कराओगे, ठीक है, पैरेलल रे पास कराओगे, पैरेलल रे जब इससे पास होगी तो ये ये आ, क्या होगी कि आभास होगा कि ये फोकस से पास आउट हो रहा है ना, ठीक है। ये जबकि पास नहीं करेगा, यहाँ से आया और ये रिफ्लेक्ट करके ऊपर चला गया, ये आया रिफ्लेक्ट, ये आया रिफ्लेक्ट करके ऊपर चला गया, ये आया रिफ्लेक्ट करके नीचे ऐसे चला आया, ऐसे रिफ्लेक्ट करके जा रहा है। लेकिन जब आप इसको पीछे एक्सटेंड करके ना आभासी लाइन ड्रॉ करोगे, एक इमेजिनरी लाइन ड्रॉ करोगे, तो ये फोकस से पास आउट होता नजर आएगा। तो यानी कि हम कह सकते हैं चाहे वो कॉन्केव मिरर हो या कॉन्वेक्स मिरर हो, अगर पैरेलल पैरेलल रे पास आउट करेगी तो वो फोकस से ही पास करेगी, चाहे वो इमेजिनरी पास करे या रियल पास करे। तो अवतल दर्पण में देखो रियल में पास करेगा फोकस से, और उत्तल दर्पण में आभासी टाइप का यानी इमेजिनरी टाइप का होता हुआ नजर आएगा कि फोकस से पास आउट कर रहा है। अब कुछ इंपॉर्टेंट डिफिनीशन है जिसको हम लोग देखेंगे। पहला है हमारा पोल। पहला है हमारा डिफिनीशन में ध्रुव। पोल किसे कहते हैं? दर्पण के केंद्र को दर्पण का ध्रुव कहा जाता है, इसे प्रायः पी द्वारा सूचित किया जाता है। अब जैसे मैंने बोला कि ये स्फेरिकल मिरर है, ठीक है, ये स्फेरिकल मिरर है, तो इसका एक ये जो हाइट है, इस दोनों का जो मिड पॉइंट होगा, इस दोनों का मिड पॉइंट होगा, ये क्या कहलाएगा, दर्पण के केंद्र को, दर्पण के केंद्र को दर्पण का ध्रुव कहा जाता है, इसे प्रायः पी द्वारा सूचित किया है। दर्पण के केंद्र को, इस दर्पण का मिड पॉइंट जो होगा इसको हम पोल कहेंगे, ठीक है। वक्रता केंद्र, centre of curvature, centre of curvature क्या होगा? गोलीय दर्पण जिस गोले का भाग है, मतलब अब मैंने क्या बोला था, ये सबसे पहले मैंने क्या बोला था कि जो ये स्फेरिकल मिरर है वो किसी गोले का भाग है। गोले का भाग मतलब स्फेरिकल गोला, इस टाइप का गोला होगा। तो मैंने सपोज कि इससे यहाँ से कट कर दिया, तो ये किसका बेसिकली भाग है इसका, और इसका कुछ सेंटर यहाँ पे होगा। ये सर्कल जो है, ये जो स्फेयर है, इसका तो सेंटर होगा ना। ये सेंटर जो है ना, इस इस गोले के लिए, इस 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 भाग के लिए भी तो यही सेंटर है। That means कि अगर हम इसे कट करके निकाल लें तो ये जिस भी स्फेयर का भाग हो, जिस भी स्फेयर का भाग है, उसका सेंटर, उसका रेडियस कहाँ है, तो उसी को हम उसी सेंटर को, उसी सेंटर को सेंटर ऑफ कर्वेचर बोलेंगे, ठीक है। गोलीय दर्पण, इसको हिंदी में बोलें, इसके डिफिनेशन को बोलें तो ये है गोलीय दर्पण जिस गोले का भाग होता है, जिस गोले का भाग होता है उसका केंद्र दर्पण का वक्रता केंद्र कहलाता है। मतलब अगर हम इसको कट करके यहाँ पे सपोज ले आए, ये ले आए, तो इसका जो है ना, इसका इसका इस जिस भी स्फेयर का पार्ट है, इसको जिस भी स्फेयर का सपोज आपने इसको ड्रॉ करके स्फेयर बना दिया, और ये जिसका पार्ट होगा, ये सेंटर जो होगा ना, ये बेसिकली सेंटर ऑफ कर्वेचर कहलाएगा। ओके, नेक्स्ट है हमारा थर्ड पॉइंट है हमारा मुख्य एक्सिस। इसको इंग्लिश में प्रिंसिपल एक्सिस बोलते हैं। प्रिंसिपल एक्सिस बेसिकली होता क्या है, ध्रुव यानी पी, जो हम लोगों ने पोल जिसको बोला है, पोल और वक्रता केंद्र सेंटर ऑफ कर्वेचर को जो मिला देगा, जो मिलाएगा वो रेखा ही क्या कहलाएगा, मुख्य अक्ष कहलाएगा। इसको ऐसे समझें कि इसको ऐसे समझें कि जैसे अगर हमारा ये मिरर है, ठीक है, ये हमारा मिरर है, सपोज ये कॉनकेव में ही बात करूँ, कॉनकेव की ही बात करूँ, ये मिरर है, ठीक है, तो ये इसका एक सेंटर वाला पोर्शन क्या कहलाएगा, पोल कहलाएगा। ये क्या कहलाएगा, पोल। और इस सेंटर ऑफ कर्वेचर अगर ये स्फेयर का पार्ट है, सपोज इस स्फेयर का मैंने एक लाइन इमेजिनरी ड्रॉ किया है इस स्फेयर का, तो इसका एक सेंटर ऑफ कर्वेचर इस बीच में होगा। तो इस दोनों को अगर बीच में स्ट्रेट लाइन जो मिलाएँगे, इसी एक्सिस को, इसी लाइन को जो है ना, इसको इसको मिलाने वाली रेखा को हम लोग क्या बोलते हैं, प्रिंसिपल एक्सिस, ठीक है, प्रिंसिपल एक्सिस मुख्य अक्ष कहते हैं, ठीक है, मुख्य अक्ष, मुख्य फोकस, मुख्य फोकस, प्रिंसिपल फोकस इसको कहते हैं। गोलीय दर्पण के मुख्य अक्ष के समांतर और निकट सभी किरणें दर्पण के परावर्तन के मुख्य अक्ष पर जिस बिंदु पर अभिसारित कन्वर्ज होती है या जिस बिंदु से अपसरित डाइवर्ज होती प्रतीत होती है, वह बिंदु गोलीय दर्पण का मुख्य फोकस कहलाता है, ठीक है। फोकस किसे कहते हैं, मैंने अभी जस्ट आपको बताया था कि जो भी पैरेलल रे, पैरेलल रे आएँगे किसी भी कॉन्वेक्स या कॉनकेव में, कॉन्वेक्स या कॉनकेव में, वो एक फिक्स्ड पॉइंट से पास आउट होते हैं, उसी पॉइंट को क्या कहते हैं, फोकस, ठीक है। जैसे ये मैंने क्या बोला कि ये सेंटर ऑफ कर्वेचर सपोज है, यहाँ पे सेंटर ऑफ कर्वेचर है, ये पोल है, और इसके इस लाइन को, इस लाइन को आपने ड्रॉ किया, तो अगर आप यहाँ से पैरेलल, पैरेलल रे गुजारोगे तो ये एक फिक्स्ड लाइन से पास आउट होता नजर आएगा। एक फिक्स्ड, ये ऐसे अगर गुजारोगे तो यहाँ से क्रॉस होगा ये इस फिक्स्ड पॉइंट, तो ये जो फिक्स्ड पॉइंट कहलाएगा इसी को हम क्या कहते हैं, फोकस, मुख्य फोकस, ठीक है।
प्रिंसिपल फोकस, यानी इसका डिफिनेशन क्या कह सकते हैं, गोलीय दर्पण का मुख्य अक्ष समांतर और निकट सभी के नहीं, यानी समांतर और निकट होने वाले जितने भी दर्पण के जो रिफ्लेक्ट होंगे, दर्पण से रिफ्लेक्ट होंगे, वो मुख्य अक्ष से पास आउट होंगे, ठीक है। मुख्य प्रिंसिपल प्रिंसिपल इसे प्रायः जो है एफ द्वारा सूचित किया जाता है ना, एफ द्वारा सूचित किया जाता है। नेक्स्ट है हमारा फिफ्थ, वक्रता त्रिज्या, radius of curvature. Radius of curvature क्या होता है, तो वक्रता केंद्र सी तथा ध्रुव के बीच की दूरी जो सीपी है वो है वक्रता त्रिज्या कहलाएगा। मतलब सिंपली समझो ये it is nothing but ये जिस स्फीयर का पार्ट होगा, यानी स्फेरिकल मिरर हमारे जिस स्फीयर का पार्ट होगा, जिस भी गोले का पार्ट हिस्सा होगा, उस गोले का जो रेडियस होगा ना, वही इसका क्या कहलाता है, रेडियस ऑफ कर्वेचर कहलाता है, ठीक है। तो मैंने क्या बोला था कि सपोज ये हमारा एक मिरर है और ये सपोज ये किसी मेरे स्फीयर का हिस्सा है, तो इसका जो रेडियस होगा ना, इसका रेडियस होगा आर, इसको आर से सूचित करते हैं, इसी को रेडियस ऑफ कर्वेचर भी बोलते हैं। नेक्स्ट है हमारा फोकस दूरी, फोकल लेंथ। ध्रुव पी तथा मुख्य फोकस एफ के बीच की दूरी को फोकस दूरी कहते हैं। अभी जस्ट मैंने बोला था पोल किसको कहते हैं, पोल इस सेंटर ऑफ मिरर को कहते हैं। मिरर का जो ये हिस्सा है, ये सपोज इतना दूर का ही ना हिस्सा है, इसके बीच का जो सेंटर होगा ये क्या कहलाता है, पोल कहलाता है। और यहाँ पे मैंने क्या बोला कि जो फोकस होते हैं, यहाँ पे फोकस होते हैं। फोकस किसे कहते हैं कि अगर पैरेलल रे पास करेगी तो ये फोकस से होके गुजर गुजरेगी या गुजरता हुआ महसूस करेगी, ठीक है। तो ये जो इस दोनों लाइन को अगर फोकस और पोल के बीच का जो डिस्टेंस होता है उसी को फोकल लेंथ कहते हैं। क्या बोलते हैं, फोकल लेंथ, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा द्वारक, द्वारक एपार्चर, दर्पण के चौड़ाई दर्पण का द्वारक कहलाता है। मतलब जो ये मिरर है कितना चौड़ा है यही डिपेंड करता है, उसका द्वारक एपार्चर को रिप्रेजेंट करता है, ओके। नेक्स्ट है हमारा गोलीय दर्पण की वक्रता त्रिज्या आर और फोकस दूरी में क्या संबंध है। तो ये हमेशा ध्यान रखें, जो एफ होता है ना, F is equal to R by two होते हैं, इनका जो रिलेशन है with radius of curvature and and जो फोकस है ना, फोकल लेंथ, फोकल लेंथ और जो फोकस दूरी है उनमें जो जो संबंध है वो क्या है, F is equal to R by two, radius का आधा होता है, ठीक है। अब मैं इसको एक बार फिर से फिगर समझा दूं। जैसे ये अगर यहाँ से यहाँ तक हमारा मिरर है, सपोज ये हमारा मिरर है इतना दूर का, तो ये क्या है बेसिकली ये रेडियस ऑफ कर्वेचर कहलाएगा और फोकस कुछ यहाँ बीच में होगा, ठीक है। फोकस इसके इस कहने का मतलब है फोकस जो है ना ये प्रैक्टिकली फाउंड किया गया है कि ये जो रेडियस ऑफ कर्वेचर और पोल है ना, इसके बीच को इस, इस, इसी को आर कहते हैं ना, पोल और सेंटर ऑफ कर्वेचर को ही क्या कहते हैं, रेडियस कहते हैं, और रेडियस का बीच वाला हिस्सा ही क्या कहलाता है, फोकस कहलाता है। तो इस दोनों में क्या रिलेशन आ गया, F is equal to F is equal to R by two, इसको ध्यान रखें। यहीं से हम लोग लिख सकते हैं R is equal to two into F, यानी टू इंटू फोकल लेंथ को ही हम लोग रेडियस ऑफ कर्वेचर भी कह सकते हैं। नेक्स्ट है हमारा दर्पण सूत्र, बहुत इंपॉर्टेंट है, मिरर फॉर्मूला।
दर्पण सूत्र, मिरर फॉर्मूला जो होते हैं, यदि वस्तु की दर्पण दूरी, दर्पण से दूरी u है, यानी कि मिरर से जो कोई ऑब्जेक्ट रखा हुआ वो u distance पे रखा हुआ है, प्रतिबिंब की दूरी जो इमेज फॉर्म कर रहा है ना, आप जानते होंगे कि मिरर में, अब मिरर में जब आप किसी भी वस्तु को आप देखते हैं तो उसका एक अपना इमेज भी बनता है, तो उस इमेज का डिस्टेंस कितना है दर्पण से v है, ठीक है। फोकस दूरी f है तो उसका जो बक, और उसकी वक्रता त्रिज्या r हो तो उसका रिलेशन है one by v, one by v plus one by u is equal to
वन बाई एफ़ है ना, ये रिलेशन है। या और एफ़ को आप रिप्लेस करोगे, एफ़ is equal to क्या होता है हमारा, तो F is equal to R by two होता है। यहीं से अगर आप रिलेस रिलेट are से रिप्लेस करो इसको, तो एफ के जगह पे आप लिख सकते हो, इसको लिख सकते हो एफ वन बाई एफ के जगह लिख सकते हो टू बाई are लिख सकते हो, है ना, टू बाई are. इसको क्या किया मैंने, रिवर्स कर दिया। ये F is equal to R by two था, तो इसको क्या किया मैंने, वन बाई एफ कर दिया, तो that is two by F. तो यहीं से आप लोग लिख सकते हो इसके, इसे लिख सकते हो टू बाई are, okay. तो कहने का मतलब ये है कि जो रिलेशन है हमारा वन बाई we, ये क्या है इमेज डिस्टेंस, we इसमें क्या है इमेज डिस्टेंस, और यू क्या है object distance from mirror, and F is focal length, R is radius of curvature. ये रिलेशन आपको ध्यान रखना है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है।
तो ये ये रिलेशन बहुत ही इंपॉर्टेंट है। One by V plus one by U is equal to one by F is equal to two by R, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको नोट कर लेंगे, इसको इस पर क्वेश्चन भी बनते हैं, ठीक है। अब कुछ कुछ हैं जो आप इसको समझ सकते हैं ऐसे कि सपोज अगर हमारे पास एक मिरर है और इस मिरर की आप पहचान कर सकते हैं क्या है, ये कॉनकेव मिरर है, ठीक है। ये आप आसानी से आप डिटरमाइन कर सकते हैं वेदर कोई जो मिरर है वो कॉनकेव है या कॉन्वेक्स है, ठीक है, उत्तल है या अवतल, आप आसानी से कर सकते हैं। तो ये क्या है, बाहर का सरफेस क्या हो, सिल्वर्ड है, और अंदर का सरफेस क्या है, रिफ्लेक्शन के लिए बना हो, तो ये ये सरफेस क्या हो गया, कॉनकेव कॉनकेव मिरर हो गया, ओके। तो अब इसमें कैसे कैसे हम लोग देखते हैं। सबसे पहले अगर अगर हमारा कोई ऑब्जेक्ट है ना, ये ऑब्जेक्ट ओ है, ये ऑब्जेक्ट ओ है, तो इसका जो है ना डिस्टेंस मिरर से मिरर से यू माना जाता है, यू माना जाता है, ठीक है, इसी को यू माना जाता है। और ये जगह ये इमेज बनता है, इमेज अगर सपोज ये बनता है, और क्यों बनता है मैं अभी बताऊंगा। तो इमेज है तो ये सब इसका जो डिस्टेंस होगा ये क्या कहलाता है, भी कहलाता है, ठीक है। और ये जो ये एफ है और इसके बीच का जो डिस्टेंस है, आप चीज़ों को जितने भी अभी हम लोगों ने इसमें देखा है इस सारे चीज़ों को रिलेट करें तो आप ऐसे समझ सकते हो, ये जो एफ है ये डिस्टेंस टोटल ही क्या कहलाएगा, एफ कहलाएगा, और आर क्या कहलाएगा। तो ये जो मिरर है ना, ये मिरर को अगर आप मिलाओगे ऐसे करके तो यहाँ पे कहीं इसका सेंटर कहलाएगा, है ना, ये कहीं सेंटर होगा, सेंटर का जिस जो डिस्टेंस पोल के बीच होगा तो ये आर कहलाएगा। ये आप समझ गए होंगे। तो अब हम लोग बेसिकली कैसे कोई ऑब्जेक्ट का इमेज वगैरह बनता है तो इस प्रोसेस को हम लोग समझेंगे। अब सपोज कि अगर हमारा एक कोई ऑब्जेक्ट है जिसको ओ से रिप्रेजेंट कर रहे हैं, ऑब्जेक्ट इसका हाइट कुछ ये है, है ना, ए ओ ए, ये क्या है, ओ ए है हमारा वस्तु की हाइट, है ना, कोई वस्तु की हाइट क्या है, ए एच वन है, ठीक है, एच वन है। अब जब भी आपको इमेज निकालना होता है तो हमें सबसे पहले इसके ऊपरी सतह से एक पैरेलल रे गुजारना होता है, पैरेलल रे गुजारना होता है इसके हाइट से, इसके हाइट से पैरेलल रे। तो ऑब्वियस सी बात है, मैंने क्या बताया है आपको, जो पैरेलल रे कोई भी जो मुख्य प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल में अगर मुख्य एक्सिस से अगर कोई मुख्य अक्ष से आ, कोई पैरेलल रे पास करेगी तो वो किससे फोकस फोकस से पास करते हुए जाएगी। तो देखो इस लाइन को आप गौर से देखो तो ये क्या हुआ, ऐसे पैरेलल आया और ये फोकस से पास कर गया, ये फोकस से पास कर गया, ठीक है। और दूसरा क्या करते हैं, हम एक सेंटर पोल से पास कराते हैं, दूसरा ही एक हम इमेज लेते हैं, दूसरा ही एक हम रे लेते हैं जो इसके सर से यानी ऑब्जेक्ट के हाइट के ऊपरी सिरे से ये पोल से होता हुआ गुजरता है, ठीक है, पोल से गुजरता है। और फिर एक तीसरा रे गुजारते हैं जो कि मिरर के इंड इंड
इंड को के पास जाता है, ठीक है। तो जब इंड के पास जाएगा तो ये हमेशा ध्यान रखें, ये अपने रिटर्न पाथ पर लौट जाता है, ठीक है। और पोल पर रिफ्लेक्ट होने के बाद एक ये कुछ एंगल से डाइवर्ट होता है, जितने एंगल से आएगा उतने एंगल से नीचे की ओर डाइवर्ट होगा। तो ये सारे जहाँ पे आपस में इंटर, इंटर, इंटरेक्ट सॉरी इंटरसेक्ट करेंगे, जहाँ पर भी ये इंटरसेक्ट करेंगे वही हमारा क्या कहलाएगा, इमेज का पोजिशन होगा, वही इमेज का हमारा हाइट होगा, ठीक है। जैसे कि इस फिगर में आप देख रहे हो, इसमें आप देखो कि जैसे एक यहाँ पे मैंने पैरेलल रे गुजारा, ठीक है, और यहाँ पे एक मिरर के एंड तक गुजारा और तीसरा रे मैंने बोला पोल से गुजारना है। ये आपस में देखो, ये तीनों आपस में यहाँ पे इंटरसेक्ट हो रहे हैं, एक यहाँ, एक यहाँ और एक यहाँ, ये तीनों रे यहाँ पे इंटरसेक्ट हो रहे हैं। That means ये पॉइंट जो है ना हमारा इमेज का पॉइंट है, इसी से आप ड्रॉ करोगे प्रिंसिपल एक्सिस तक तो ये हमारा इमेज का हाइट हो जाएगा, यहाँ से लेकर के यहाँ तक इमेज का हाइट हो जाएगा। और इमेज क्या है बेसिकली, तो और ये जो डिस्टेंस होगा यहाँ से लेकर के यहाँ तक, पोल से लेकर के यहाँ तक का जो डिस्टेंस होगा वही हमारा क्या होगा, इमेज डिस्टेंस भी, ठीक है। यहाँ पे लिखा भी है ए ओ, ये ए ओ है हमारा height of, height of image object, that is वस्तु की ऊंचाई। ओ पी, ओ और पी के बीच जो पोल है ये वस्तु की दूरी है, यू जिसको यू से रिप्रेजेंट करते हैं, वस्तु की दूरी है ना, मेरा पोल से कितना दूर पे है। I P, आई क्या है, I P प्रतिबिंब की दूरी, ये जो है ना यहाँ से लेकर के I P, जो ये आई देख रहे हो ये, ये basically I B, I P जो है, I P यहाँ से इमेज बन रहा है, इसको आई से रिप्रेजेंट करते हैं। आई और पी के बीच का जो डिस्टेंस कहलाता है वो भी कहलाता है। और नेक्स्ट है आई बी, और आई और बी के बीच का जो डिस्टेंस होता है ये basically height of, height of image, प्रतिबिंब की ऊंचाई है ना, जिसको एच टू से रिप्रेजेंट करा है हम लोगों ने। पी एफ, पी और एफ ये फोकल लेंथ होगा, एफ से रिप्रेजेंट करते हैं स्मॉल एफ से। और सी पी ये सेंटर ऑफ क्या है, सेंटर ऑफ इस कर्वेचर है, तो सेंटर ऑफ कर्वेचर और पोल के बीच का जो डिस्टेंस कहलाता है वो क्या कहलाता है, वक्रता त्रिज्या, that is radius are, इसको आर से रिप्रेजेंट करते हैं। तो ये एक ओवरव्यू हो गया। आप मिरर के जितने भी चीज़ें हैं, स्पेक्ट्स हैं, like U V F R, ये एक कंप्लीट आपको यहाँ पे, यहाँ पे मिल गया। आप इसको गौर से देख लें किस चीज़ को क्या कहेंगे, कैसे रिप्रेजेंट करेंगे, कैसे मेजर करेंगे, ठीक है। उसके बाद हम लोग कुछ इसके जो साइन कन्वेंशन क्या यूज़ करते हैं वो हम लोग देखेंगे नेक्स्ट पॉइंट में। अब कुछ साइन कन्वेंशन, जैसा कि मैंने बोला था, इसके कुछ साइन कन्वेंशन है अपने, जैसे सभी दूरियाँ ध्रुव से मापी जाएँगी। सबसे पहले एक हमारा जो पहले से हम लोगों ने मान रखा है, ये हमें इसको फॉलो करना है थ्रू आउट the chapter. इसमें ये जो साइन कन्वेंशन है हम सब, हमें सब जगह ये यूज करना है, निर्देशांक चिन्ह परिपाटी। पहला है हमारा सभी, सभी जो दूर होंगे, दूरी होंगे वो पोल से रिप्रेजेंट मापे जाएँगे। पोल किसे कहते हैं आपको पता है, ध्रुव से मापा जाएगा, ठीक है। दर्पण के ध्रुव से बाईं और बाईं और मापी गई दूरियाँ ऋणात्मक होगी। तो राइट साइड, सॉरी बाईं ओर जो है ना, लेफ्ट साइड जितने भी डिस्टेंस मापे जाएँगे वो क्या होंगे, ऋणात्मक माने माप लिए जाएँगे, निगेटिव फॉर्म में लिए जाएँगे। और जो दाहिना राइट साइड होगा पोल के, उसे हम बेसिकली दूरियाँ धनात्मक पॉजिटिव लेंगे, ठीक है। तो इस हिसाब से आप कह सकते हो कि अल्प अवतल अवतल दर्पण की जो फोकस दूरी होगी वो ऋणात्मक होगी और उत्तल दर्पण की फोकस दूरी धनात्मक होगी। कैसे, जैसे सपोज कि आपके पास एक मिरर है, ये हमारा क्या है, ये एक मिरर है, ये मिरर है, कॉनके कॉनकेव मिरर मैंने लिया। क्या? कॉनकेव मिरर। तो कॉनकेव मिरर का जो फोकस ऑब्वियस सी बात है अंदर की तरफ होगा और पोल ये है तो पोल के राइट साइड, पोल के राइट साइड देखो आप ये पड़ रहा है, ये पोल है ना, ये पोल, पोल के राइट साइड इसका फोकस पड़ रहा है, तो that means इसका जो है, सॉरी अवतल दर्पण है। तो जैसे कि आप लोग जानते हैं कि जो ये अवतल दर्पण है कुछ इस टाइप का शेप होगा। अवतल दर्पण में जो ये बाहर का सरफेस क्या होगा, <coughs> सिल्वर्ड होगा और अंदर का सरफेस रिफ्लेक्टेड एरिया सरफेस होगा और इसके पोल कुछ यहाँ पे होंगे, है ना। तो फोकस जो होते हैं, जैसे पैरेलल पास करोगे तो ये ऐसे फोकस से पास आउट होंगे, फोकस से पास आउट होंगे, ये एफ कहलाएगा। तो आप देखो ये फोकस किधर की साइड है, पोल के राइट साइड है या लेफ्ट साइड है। तो ये देखने से क्या लग रहा है आपको, ये <coughs> ये क्या है, लेफ्ट साइड है। तो that means क्या है, अवतल दर्पण का जो फोकस दूरी है ऋणात्मक होगा, because क्या है, बाईं ओर है, ठीक है, बाईं ओर। और उत्तल दर्पण की जो फोकस होती है वो उत्तल दर्पण की फोकस ये बाहर की तरफ क्या होता है, रिफ्लेक्टेड सरफेस होता है, और अंदर की तरफ क्या होते हैं, ये यहाँ से सिल्वर्ड होते हैं, ठीक है, सिल्वर्ड होते हैं। और इसके फोकस क्या है, ऑब्वियस सी बात है, इनसाइड होंगे, इनसाइड। तो कहने का मतलब है ये पोल से क्या है, राइट साइड है, पोल से राइट साइड है। तो पोल से राइट साइड जाने पे क्या कहता है, ये जो हमारा साइन कन्वेंशन है दूसरे पॉइंट में क्या है, पोल से राइट साइड जाने पे, पे जो दूरियां होती हैं वो क्या होती हैं, पॉजिटिव लेते हैं। तो इसमें हम आपको कह सकते हैं कि उत्तल दर्पण के जो फोकस लेंथ होंगे वो धनात्मक होंगे, ठीक है। तो किसी भी चीज़ को रटने रटना नहीं है, आप हमेशा ध्यान रखें चीज़ों को कॉन्सेप्ट वाइज जब आप समझोगे तो उसे बहुत लॉन्ग टर्म के लिए आपको याद रहेंगे और आप उसको समझ पाओगे तो आपको रटने रटने से छुटकारा मिल जाएगा। लेकिन अगर आप चीज़ों को नहीं समझोगे, सिंपली रट लोगे तो वो लॉन्ग टर्म के लिए मेमोरी नहीं रहेगी, आप जल्दी से जल्दी ही भूल जाओगे, ठीक है। तो <coughs> जब आप कॉन्सेप्ट वाइज लर्न करते हो तो वो आपको वो चीज़ें बहुत दिनों तक याद रहती हैं। तो यहाँ से तो यहाँ से आप समझ गए कि जो उत्तल दर्पण अवतल दर्पण होंगे उसकी जो फोकस दूरी ऋणात्मक क्यों होंगे और उत्तल दर्पण की जो फोकस दूरी होगी वो धनात्मक की होगी। अब कुछ अवतल दर्पण के साइन कन्वेंशन है, उत्तल दर्पण के साइन कन्वेंशन है। डिपेंड उसके फिगर को आप ध्यान में रखें और ये चीज़ों को आप ध्यान में रखोगे तो आपको ईजिली आप इसको समझ सकते हो। तो अवतल दर्पण में जो फोकस दूरी होगी वो निगेटिव होगी, वस्तु की दूरी जो होगी यू भी निगेटिव होगी। ऐसा क्यों? Because ये पोल से क्या हो रहे हैं, पोल से दाईं ओर इसके सारे चीज़ होते हैं, ऑब्जेक्ट भी दाईं ओर रखे गए हैं, इसके फोकस भी दाईं ओर होते हैं, इसके प्रतिबिंब भी जो बनते हैं वो दाईं ओर ही बनते हैं और वक्रता त्रिज्या भी दाईं ओर होते हैं, इसलिए सारे निगेटिव होते हैं because ये राइट साइड होते हैं पोल के, ठीक है, सॉरी लेफ्ट साइड होते हैं। और राइट साइड में देखो ये फोकस इस जो उत्तल दर्पण के होते हैं, उत्तल दर्पण के फोकस जो होते हैं वो पॉजिटिव होते हैं because कि ये राइट साइड में होते हैं। वस्तु की दूरी यूज होते हैं वो निगेटिव, क्योंकि अगेन आप ये जैसे अगर हमारे पास ये मिरर है, ठीक है, ये मिरर है, ये मिरर है, तो आपने ऑब्जेक्ट को इधर रखा था तभी तो इसमें सरफेस सर यहाँ से आप रे निकाल के ले जा रहे थे तो ये पैरेलल रे लाते थे तो ये, ये ऐसे प्रतीत होता था, फोकस से पास आउट होता था, ठीक है। तो ये इसमें वस्तु की दूरी जो है निगेटिव दाईं ओर रखी जाती है मिरर से, बस प्रतिबिंब की दूरी, प्रतिबिंब की दूरी जो इमेज होगी वो पॉजिटिव, because ये इमेजनरी इमेज बनते हैं और अंदर की ओर बनते हैं, ठीक है, मिरर के अपोजिट डायरेक्शन में बनते हैं, राइट साइड में बनते हैं, इसलिए इसका पॉजिटिव है। वक्रता त्रिज्या, रेडियस ऑफ कर्वेचर क्या है, आ, जैसे सरफेस अगर ये ये है तो इसका रेडियस ऑफ कर्वेचर इस साइड होगा, और ये सरफेस हमारा मिरर का ये सरफेस है, सरफेस ये है तो है ना, तो ये देखो पोल यहाँ कुछ होगा तो पोल से राइट साइड इसका कर्वेचर है, रेडियस क्या क्या है पोल के राइट साइड, that means ये पॉजिटिव है। तो ओवरऑल आप देखें तो ये अवतल दर्पण में सारे निगेटिव्स हैं, लेकिन उत्तल दर्पण में आपको दो तीन चीज़ पॉजिटिव है और एक दो चीज़ निगेटिव है। तो इसको आपको ध्यान कैसे रखना है, तो इसको ध्यान रखना है फिगर से, बाय फिगर मेथड। तो ओवरऑल कह सकते हैं जो उत्तल इसमें क्या है सारे पॉजिटिव निकल गए, और उत्तल दर्पण में क्या है सिर्फ और सिर्फ एक ऑब्जेक्ट निगेटिव होंगे, अदरवाइज सारे क्या है पॉजिटिव हैं, ठीक है, ऐसे भी आप याद रख सकते हो। नेक्स्ट पॉइंट है हमारा आवर्धन, मैग्निफिकेशन, है ना। मैग्निफिकेशन किसे कहते हैं, तो बेसिकली कोई भी इमेज जो है ना, कोई भी ऑब्जेक्ट, ऑब्जेक्ट से के रिस्पेक्ट में इमेज में क्या अंतर आया है ना, इमेज में कोई ऑब्जेक्ट का जो लेंथ है उसके हाइट में और इमेज का हाइट में क्या डिफरेंस आया है, ये बेसिकली हमें मैग्निफिकेशन बताता है। दर्पण द्वारा बने इसका डिफरेंशन को देखें तो दर्पण द्वारा बने प्रतिबिंब की ऊंचाई तथा वस्तु के ऊंचाई की अनुपात को आवर्धन एम कहते हैं ना, मैग्नीफाई जो है ना मैग्निफिकेशन उसको एम से रिप्रेजेंट करते हैं ना। तो आवर्धन का फॉर्मूला जो आ गया वो प्रतिबिंब की ऊंचाई, height of image, height of image divided by वस्तु की ऊंचाई, हाइट ऑफ ऑब्जेक्ट। ऑब्जेक्ट की क्या हाइट है, ऑब्जेक्ट की क्या हाइट है और इमेज की क्या हाइट है, इस दोनों का रेशियो ही क्या कहलाता है आवर्धन। ऊपर में इमेज का हाइट और नीचे क्या है वस्तु की ऊंचाई। यदि वस्तु की ऊंचाई h1 है और दर्पण की ऊंचाई, दर्पण की से दूरी u है, दर्पण से दूरी क्या है, ऑब्जेक्ट को हम ऑब्जेक्ट डिस्टेंस को u से रिप्रेजेंट करते हैं, प्रतिबिंब की ऊंचाई h2 है तो इसके इमेज डिस्टेंस को क्या कहते हैं v से रिप्रेजेंट करते हैं। तो फोकस दूरी जो f होगा वो क्या होगा, जो फोकस दूरी अगर f है तो इसमें रिलेशन जो होंगे m is equal to H one by H two that is minus v by u और is equal to one minus v by f, one minus v by f important formula है, इसको याद रखें। आवर्धन का जो फॉर्मूला है m is equal to, यहाँ से आप कह सकते हो m is equal to, यहाँ से क्या रिलेशन आया H one by H two क्या है, H one by H two, H one क्या है इमेज डिस्टेंस, एच वन क्या है प्रतिबिंब की, सॉरी ये आप उल्टा लिखा गया है, ठीक है, वस्तु की ऊंचाई के जगह पे एच, एच टू ऊपर एच टू होगा, नीचे एच वन होगा, because H two हमने इमेज डिस्टेंस को माना है, प्रतिबिंब की ऊंचाई को हम लोगों ने एच टू माना है, ठीक है, तो एच टू ऊपर होगा नीचे एच वन होगा, यहाँ पे आप करेक्ट कर लेंगे, ठीक है। Is equal to minus v by u minus v by u is equal to one minus one minus v by f, important formula है, इसको आप ध्यान रखेंगे। अब कुछ इस इस चीज़ को आप ऐसे रिलेट कर सकते हो जैसे जो अभी हम लोगों ने आवर्धन का फॉर्मूला देखा था उसको ऐसे अवतल दर्पण की बात करूं, अवतल दर्पण में क्या होंगे, जो परावर्तन सतह होंगे अंदर की तरफ होंगे, अंदर की तरफ में देखो तो ये ऑब्जेक्ट डिस्टेंस ये क्या है एच, इसको आपने एच वन माना था, ये इमेज डिस्टेंस जो इमेज का हाइट है ये एच टू आपने माना था, तो इस हिसाब से आप आवर्धन एम is equal to आप यूज़ कर सकते हो H two by H one है ना, H two by H one, ठीक है।
और ये मैंने बताया ही था कॉन्सेप्ट कि जो है हमेशा तीन रे हमें कोशिश करेंगे जब भी आप किसी के इमेज को आपको निकालना है, इमेज कहाँ पे बनेगा और कैसा बनेगा, इस नेचर को पता करने के लिए आपको सिंपली तीन रे पास कराने होंगे। एक पैरेलल रे जो कि प्रिंसिपल एक्सिस के पैरेलल होगा, जो कि फोकस से पास हुआ नजर आएगा, ठीक है। दूसरा जो मिरर के इंड पे ले जाना है और इंड से क्या होता है, इसका एक खासियत होता है इंड वाला रे जिस रे से आ, जिस जिस पाथ से आती है उसी पाथ पे रिटर्न हो जाती है, रिटर्न बैक हो जाती है। और तीसरा पोल से पास कराएगी, जो कि यहाँ से जितने से ये एंगल से जितने एंगल से ऊपर से आएगी उतने एंगल से नीचे आएगी। ये तीनों आपस में जहाँ पे भी इंटरसेक्ट करेंगे, जहाँ पे तीनों इंटरसेक्ट करेंगे, तीनों इंटरसेक्ट करेंगे, वही पर पॉइंट क्या कहलाएगा, इमेज का पॉइंट कहलाएगा। और यहाँ से प्रिंसिपल एक्सिस से इसके हाइट को हम गणना कर सकते हैं, एच टू निकाल सकते हैं इजिली। सेम टू सेम अगर आप बात करें कॉन्केव कॉन्वेक्स लेंस की, उत्तल दर्पण की, तो उत्तल दर्पण में जो रिफ्लेक्शन सरफेस होंगे वो बाहर की तरफ होंगे। तो आप जैसे देखो सपोज ये हमारा ऑब्जेक्ट है, ऑब्जेक्ट से एक रे पैरेलल पास किया तो ये क्या होंगे, ऐसे पास कर देंगे, that means ये कुछ ना इमेजिनरी पॉइंट को मिलाओगे तो ये अगेन क्या है, एफ यहाँ से पास करेगी। फिर एक हमने इसे क्या किया, इसे पोल से पास करवाया, क्या पोल से पास करवाया, तो ये पोल से पास ऐसे आए, पोल से आए और ये सिंपली ऐसे रिफ्लेक्ट होंगे। यहाँ पे अगेन ये कहाँ पे इंटरसेक्ट हुआ, यहाँ पे, तो इस ये जो पॉइंट कहलाएगा ये कहलाएगा इमेज पॉइंट, ठीक है। और इस इसकी हाइट को हम क्या कहेंगे, एच टू, है ना, इमेज हाइट, ठीक है। तो उत्तल दर्पण के केस में जो हाइट, इमेज हाइट जो बनेंगे वो अंदर मिरर के राइट साइड बनेंगे, पोल के राइट साइड, that means ये पॉजिटिव लिए जाते हैं इसी कारण से। याद करो जो साइन कन्वेंशन हम लोगों ने यूज किया था, यहाँ से आप देख के रिलेट कर सकते हो। जो ऑब्जेक्ट देखो ये क्या है, पोल के लेफ्ट साइड में रखा है ये, इसलिए ये इसको क्या लिया गया था, निगेटिव, है ना। बाकी इसके फोकस भी क्या है, राइट साइड है, इसके इमेज भी बन रहे हैं राइट साइड बन रहे हैं, इसके सेंटर ऑफ कर्वेचर भी क्या है, राइट साइड है, इसलिए सारे चीज क्या लिए जाते हैं, पॉजिटिव, ठीक है, राइट साइड को पॉजिटिव लेते हैं, ओके। जो आवर्धन है उसका कोई मात्रक नहीं होगा। मैंने आपको पहले भी इस चैप्टर, बहुत सारे चैप्टर में जो मैंने बताया था, जो फिजिकल क्वांटिटी है ना, सेम फिजिकल क्वांटिटी का रेशियो जब भी आप निकालोगे तो उसका क्या हो जाता है, उसका रेशियो यूनिटलेस हो जाता है। जैसे मैं आपको बात करूं, ऊपर भी टेन मीटर लिखा, लेंथ का यूनिट है, और नीचे भी लिखा फाइव, फाइव मीटर, ठीक है। तो ये मीटर से मीटर कैंसिल आउट हो जाएगा और ये जो बन के आएगा रेशियो वो यूनिटलेस आएगा, ठीक है। तो यहाँ पे क्या है, आप गौर से देखो, जो यहाँ पे एम is equal to क्या है, हाइट, हाइट की बात करता है, क्या इमेज की हाइट की बात करता है, नीचे क्या है, ऑब्जेक्ट के हाइट की बात करता है। तो हाइट क्या होगा, बेसिकली मीटर या सेंटीमीटर में होंगे। तो ऊपर भी लेंथ की बात करता है, नीचे भी लेंथ की बात करता है, तो आपस में ये कैंसिल, ऊपर भी सेम फिजिकल क्वांटिटी है, नीचे भी सेम फिजिकल क्वांटिटी है, तो क्या होंगे, सेम फिजिकल क्वांटिटी का रेशियो हमेशा क्या होता है, यूनिटलेस होता है, मात्रक विहीन होता है, कोई मात्रक नहीं होगा, इसका कोई मात्रक नहीं होगा। दूसरा है बिंब की ऊंचाई एच वन हमेशा धनात्मक ली जाती है, हमेशा धनात्मक इसलिए because जो प्रिंसिपल एक्सिस होता है ना, प्रिंसिपल एक्सिस से ऊपर जब भी आप जाओगे तो उसको पॉजिटिव साइन कन्वेंशन में, सॉरी इसमें मैं मेंशन नहीं किया, लेकिन आप ऐसे ध्यान रखना कि प्रिंसिपल एक्सिस के ऊपर जब जाओगे तो हाइट को, किसी भी चीज़ को के लेंथ को पॉजिटिव लिया जाता है और प्रिंसिपल एक्सिस के नीचे वाले चीज़ को निगेटिव लिया जाता है। तो बिंब की ऊंचाई एच वन हमेशा हमेशा धनात्मक ली जाएगी because जो ऑब्जेक्ट होंगे हमेशा क्या होंगे, प्रिंसिपल एक्सिस पे रखे होंगे, तो ये क्या होगा, हमेशा बिंब की जो ऊंचाई होगी एच वन होगी, हाइट जो होगी, हाइट ऑफ ऑब्जेक्ट हमेशा पॉजिटिव ली जाएगी, ठीक है।
नेक्स्ट पॉइंट है हमारा, यदि प्रतिबिंब यदि प्रतिबिंब विपरीत हो, अर्थात गोलीय दर्पण के मुख्य अक्ष के नीचे नीचे बना हो तो उस केस में नीचे। आगे मैंने बोला प्रिंसिपल एक्सिस के जो भी नीचे होंगे तो उसी चीज़ को यहाँ पे लिखा गया कि नीचे होंगे तो ऋणात्मक, लेकिन और सीधा होगा अर्थात मुख्य अक्ष के ऊपर हो। अगर मुख्य मुख्य अक्ष के ऊपर हो, प्रिंसिपल एक्सिस से ऊपर इमेज बन रहा हो तो उस केस में पॉजिटिव लेंगे, ठीक है। जैसे यहाँ पे आप एक एक कॉन्सेप्ट है, इसको ध्यान रखें। ये क्या है, पेड़ का भवन की ऊंचाई, पेड़ या भवन की ऊंचाई अगर दिया है तो उसके इमेज की ऊंचाई जो होंगे ये इस इस रिलेशन को फॉलो करेंगे, that is image distance divided by object distance into प्रतिबिंब की ऊंचाई, हाइट ऑफ इमेज से आप हम लोग हाइट ऑफ यहाँ से ये निकाल सकते हो पेड़ की और या भवन की ऊंचाई। याद करो अभी एक मैंने फॉर्मूला लिखा था, V M is equal to H two by H one, H two by H one is equal to यहाँ से आपने लिखा था वी बाई you करके लिखा था। यहीं से आप ये रिलेशन आता है। इसमें आप क्या करो कि जिसकी भी आपकी भवन की ऊंचाई निकालनी है, तो सपोज एच वन हमें निकालना है तो H one is equal to लिख सकते हो आप, H one is equal to लिख सकते हो प्रतिबिंब की ऊंचाई, height of image into V by U करके आप यहाँ से इस रिलेशन को फॉलो कर सकते हो। और आपको गिवन जिसकी भी ऊंचाई निकालना हो, जैसे भवन की ऊंचाई या पेड़ की ऊंचाई निकालनी हो, अगर उसका इमेज हाइट ऑफ इमेज दिया है तो हम ऑब्जेक्ट डिस्टेंस और यू को पुट करते हुए इस फॉर्मूला का यूज़ करके हम लोग निकाल सकते हैं भवन या पेड़ की ऊंचाई, ठीक है।
अब हम लोग जो भी दर्पण है उसके इमेज से रिलेटेड उसकी क्या पोजीशन होंगे, उसकी स्थिति क्या होगी, इससे रिलेटेड चीज़ों को देखेंगे। पहला है हमारा अवतल दर्पण में बने प्रतिबिंब की स्थिति एवं प्रकृति को देखेंगे, ठीक है। अवतल दर्पण में इमेज का क्या पोजीशन होगा और उसकी क्या आ, मतलब उसकी इमेज की क्या स्थिति होगी ये देखेंगे, ठीक है। पहला हमारा है पॉइंट कि जब वस्तु अनंत पर हो, तो अब हम लोग ने अलग अलग केस देखना है, अपन लोग अलग अलग केस को देखेंगे जिसमें अलग अलग पोजिशन पे ऑब्जेक्ट को रखेंगे और उसके बाद फिर देखेंगे कि इमेज पे क्या फर्क पड़ता है, इमेज का क्या पोजीशन होता है, ठीक है। तो अभी हम लोगों ने ऑब्जेक्ट को अनंत पे रखा है, इन्फानाइट पे रखा है, ठीक है। अनंत से आती हुई रे जो होगी वो फोकस पे समांतर किरण क्या होगी, समांतर जो पैरेलल रे होंगे वो बेसिकली फोकस ये यहाँ से पास आउट होंगे, ठीक है। तो ये बेसिकली जो है ना इमेज कहाँ पे बनेंगे, वो फोकस पे बनेंगे और क्या होंगे, रियल बनेंगे, क्या होंगे, रियल इमेज बनेंगे। और उल्टा उल्टा देख रहे हो because ये नीचे की ओर पोल से नीचे बन रहा है इसलिए उल्टा है, ठीक है। वस्तु से बहुत ही छोटा, तो जो अगर वस्तु इमेज पे रखा हुआ है, सॉरी इनफाइनाइट पे रखा है तो इसका इमेज देख रहे हो कितनी छोटी छोटे बन रहे हैं, तो इसके जो वस्तु से बहुत ही छोटा बनेगा, ठीक है। दूसरा पॉइंट है हमारा, दूसरा है जब वस्तु वक्रता केंद्र पर सी और अनंत के बीच हो, मतलब वक्रता केंद्र सी है, ये हमारा सेंटर ऑफ कर्वेचर, और अनंत इनफाइनाइट कुछ यहाँ पे होगा, इसके बीच में कहीं पे भी रख दिया, ठीक है। ये ऑब्जेक्ट है हमारा ये। तो इस टाइप के इमेज को निकालने के लिए आपको मैंने बोला था कॉन्सेप्ट की पैरेलल लाइन एक क्रॉस करवाओ यहाँ से, इसके ऊपर से दूसरा क्या है, इसके मिरर के एंड पे, ठीक है। मोर देन सफिशियंट है, इतना दो रे अगर आप पास करवा लेते हो तो इतना काफ़ी है। तो ये सिंपली आएगा और ये फोकस से क्रॉस करते हुए, फोकस से क्रॉस करते हुए ये बाहर आ गया। ये क्या हुआ, जैसे इस पे आया और ये वापस इसी लाइन पर रिटर्न होगा, तो यहाँ पे ये इमेज, ये दोनों आपस में इंटरसेक्ट हो रहे हैं, that means image यहाँ पे कुछ बनेगा। तो ये सेंटर जो इमेज जो बनेगा, वस्तु का जो इमेज बनेगा वो सी पर एफ के बीच, सी और एफ के बीच, सी और
एफ़ के बीच, है ना? सेंटर ऑफ़ कर्वेचर ये रहा और फोकस ये रहा, इसी के बीच में बनेगा, ठीक है? इसी के बीच में कहीं पे बनेगा। वास्तविक बनेगा और उल्टा बनेगा। उल्टा क्यों? प्रिंसिपल एक्सिस के नीचे बन रहा है इसलिए उल्टा। वस्तु बिंब से छोटा होगा और जो वस्तु का जो है ना, वस्तु वस्तु का जो हाइट है है ना, उससे छोटा बनेगा इमेज। थर्ड पॉइंट है हमारा जब वस्तु वस्तु वक्रता केंद्र पर हो एग्जैक्टली सेंटर ऑफ़ कर्वेचर पे हमने वस्तु को रख दिया, ठीक है, ये वस्तु है हमारा एग्जैक्टली वक्रता केंद्र पे रख दिया। अब क्या होगा बेसिकली तो इससे अगेन हम इससे एक पैरेलल रे पास कराएँगे जो कि फोकस से पास होता हुआ नजर आएगा और एक दूसरा इसके मिरर के इन पे ले जाएँगे जो कि यहाँ पे ऐसा होगा। तो ये बेसिकली देख रहे हो आप, ये इमेज ये बेसिकली फोकस से पास करता हुआ लाइन और ये यहाँ से जैसे ही करेंगे तो ये एक मिलता हुआ लाइन अगर पैरेलल रे यहाँ से क्रॉस करवाएँ तो ये बेसिकली ये इमेज बनेगा। तो ये जो इसका प्रकृति होगा वो सेंटर ऑफ कर्वेचर पे ही बनेगा। अगर ऑब्जेक्ट को जैसे मैंने सेंटर ऑफ कर्वेचर पे रखा, किसके केस में, कॉनकेव कॉनकेव मिरर के केस में ऑब्जेक्ट को हमने रखा कहाँ, सेंटर ऑफ कर्वेचर पे, तो उसका जो इमेज भी बनेगा वो सेंटर ऑफ कर्वेचर पे बनेगा, वास्तविक बनेगा और उल्टा बनेगा because नीचे, और वस्तु के बराबर जितना वस्तु का हाइट होगा, जितना वस्तु का हाइट होगा उतने ही हाइट का ये भी बनेगा, ठीक है, सेम हाइट का बनेगा। फोर्थ पॉइंट है हमारा, जब वस्तु वक्रता केंद्र सी और मुख्य फोकस के बीच में हो, वक्र जो ये सेंटर ऑफ कर्वेचर है इसके और फोकस के बीच में, सेंटर ऑफ कर्वेचर ये रहा और फोकस ये रहा, इसके बीच में वस्तु को रखा, ए ओ देख रहे हो हाइट, तो यहाँ से अगेन क्या किया, एक मिरर के एंड से लाइन, लाइन, वो रे क्रॉस करवाया, ये क्या होगा रिटर्न हो गया, और इसको एक पैरेलल रे यहाँ से क्रॉस करवाया जो कि ये फोकस से होता हुआ पास कर गया, यहाँ पे मिला। तो ये देखो इमेज क्या हो रहा है, यहाँ पे बन रहा है। तो सी जो है ना, सी इमेज, सॉरी इमेज जो बनेगा वो सेंटर ऑफ कर्वेचर, ये सेंटर ऑफ कर्वेचर ये रहा और अनंत इन्फिनिटी, इन्फिनिटी इधर है, इसके बीच में ही कुछ बनेगा इमेज, ठीक है। दूसरा वास्तविक बनेगा और उल्टा बनेगा, है ना, रियल बनेगा और इन्वर्टेड बनेगा, ठीक है। वस्तु और बिंब से बड़ा बनेगा, जितना वस्तु का जो हाइट है ना या बिंब, बिंब के हाइट से बड़ा बन रहा है, ये देख ही रहे हो, ठीक है। नेक्स्ट फिफ्थ पॉइंट है हमारा, फिफ्थ पॉइंट में है जब वस्तु, अब इसमें वस्तु को हम मुख्य फोकस पे ही रख दिए, डायरेक्टली फोकस पे ही रख दिए। सपोज ये हमारा फोकस है, फोकस पे ही वस्तु को रख दिया ऑब्जेक्ट को, तो यहाँ से पैरेलल से पास करेगा तो क्या होगा, फोकस से पास करेगा। दूसरा एक लाइन इससे क्रॉस किया तो इससे यहीं से रिप्रेजेंट वो हो गया। तो ये बेसिकली देखो पैरेलली ये क्रॉस कर रहा है, ये कहीं पे कट रहा है, कट एक दूसरे को कट नहीं कर रहा है, that means image बनेगा ही नहीं, है ना। बनेगा तो कब बनेगा, हम लोग ऐसा मान के चलते हैं कि ये इमेज यहाँ नहीं बना तो कब बनेगा, इन्फिनिटी पे जाके बनेगा, ठीक है। जबकि इन्फिनिटी नाम का कोई चीज़ होता नहीं है, ठीक है, लेकिन हम लोग मानते हैं कि ये इन्फिनिटी पे इमेज बन रहा है जिसको हम लोग नहीं देखेंगे। वास्तविक बनेगा और उल्टा बनेगा, ये प्रिंसिपल एक्सिस के जब भी बनेगा तो नीचे ही इमेज कहीं पर बनेगा इन्फिनिटी पे, तो ये उल्टा बनेगा और वस्तु से बड़ा होगा। ऑब्वियस सी बात है, जो यहाँ पे इमेज इतना छोटा सा, ये छोटे से ऑब्जेक्ट के इतने से अभी ही हो गए तो इनफाइनाइट पे कहीं बनेंगे तो ये बड़ा ही बनेगा, ठीक है, ये कुछ बड़ा ही बनेगा, ठीक है, बड़ा ही बनेगा तो ये वस्तु से बड़ा बनेगा, ठीक है। नेक्स्ट हमारा सिक्स पॉइंट है, जब वस्तु मुख्य फोकस और ध्रुव पोल के बीच में हो, पोल और फोकस के बीच में हो, पोल कहाँ है भाई हमारा, पोल ये है और फोकस कहाँ है हमारा ये है, इसके बीच में हम ऑब्जेक्ट को रखे, रख दिए। अब अगेन क्या है, इसके हम पैरेलली इससे मुख्य एक्सिस से पैरेलल इसको हमने एक रे क्रॉस किया जो कि फोकस से पास हुआ नजर आएगा, और दूसरा हम लोगों ने एक मिरर के डायरेक्टली इसमें इसके परपेंडिकुलर, मिरर के परपेंडिकुलर हमने ड्रॉ किया रे को, तो जो कि अगेन इस पाथ पे रिटर्न हो जाएगा। तो ये बेसिकली देख रहे हो ना, ये फैला नजर आ रहा है, यानी आगे तो नहीं मिलेंगे, तो कहाँ मिलेंगे भाई, तो ये पीछे मिलता हुआ प्रतीत होंगे, ठीक है, इमेजनरी टाइप के बनेंगे, है ना, इमेजनरी बनेंगे, है ना, इमेजनरी टाइप का। तो ये बेसिकली हाइट ये कुछ रहा, तो दर्पण के पीछे बनेगा सबसे पहले, तो क्या दर्पण के पीछे बनेगा और काल्पनिक बनेगा। दर्पण के पीछे वाला जो भी इमेज होगा ना वो काल्पनिक होगा, इमेज ही हो, इमेज क्या होंगे, ये हमेशा इमेजनरी होंगे, इमेजनरी होंगे। और मतलब ऐसे बोलो ख्याली पकाओ पुलाव टाइप का, मतलब ऐसा होता नहीं है, लेकिन लगेगा कि हाँ पीछे बन रहा है इमेज। तो अगर रियल इमेज की बात करें तो ये हमेशा मिरर के इस साइड बनेगा और इमेजनरी जब भी बनेगा तो मिरर के पीछे बनेगा। तो ये देख रहे हैं इमेज कहाँ बन रहा है, इधर, that means ये क्या है, आभासी है। और दूसरा सीधा बनेंगे, सीधा क्यों, क्योंकि पोल प्रिंसिपल एक्सिस के ऊपर बन रहे हैं, इसलिए ये सीधा बनेंगे, ठीक है, इरेक्ट। दूसरा है ये वस्तु और बिंब से बड़ा बनेगा, ऑब्वियस सी बात है, ये ऑब्जेक्ट कुछ ये छोटा डोन है और यहाँ इससे इसके जो ऑब्जेक्ट बन रहे हैं ये बहुत बड़े बन रहे हैं, that means इसके जो हाइट है, height of image object of object के हाइट से बहुत बड़े हैं, that means इसका जो साइज है बड़ा है। अब हम लोग बेसिकली उत्तल दर्पण में बने प्रतिबिंब की स्थिति और प्रकृति को देखेंगे। जिस तरह से हम लोगों ने अवतल दर्पण का देखा उसी तरह से उत्तल दर्पण को देखेंगे। तो उत्तल दर्पण क्या है कि जो अवतल दर्पण में आपने देखा टोटल सिक्स केस थे, इसमें उतने केस नहीं है। इसमें सिंपली क्या है, एक पॉइंट है, इसको ध्यान रखें। उत्तल दर्पण के जो जो इमेज बनेंगे हमेशा काल्पनिक बनेंगे, हमेशा काल्पनिक बनेंगे, आभासी बनेंगे। That means mirror के इस साइड बनेंगे, मिरर के मिरर के इस साइड, मिरर के अंदर वाले पोर्शन पे हमेशा बनेंगे। That means क्या है कि ये आभासी बनेंगे, हमेशा हमेशा मिरर के पीछे ही बनेंगे, ठीक है। प्रतिबिंब हमेशा आभासी बनेंगे, केवल काल्पनिक आभासी, केवल काल्पनिक या फिर बोले तो आभासी बनेंगे, इमेजिनरी बनेंगे। इनमें से बना प्रतिबिंब हमेशा सीधा ही बनेगा क्योंकि ये ऊपर में ही बनेंगे, ठीक है, पोल के ऊपर ही बनेंगे, that mean सीधा बनेंगे, इरेक्ट बनेंगे और वस्तु से छोटा बनेंगे। अगर वस्तु इतना हाइट का हो तो ये इतना सा छोटा सा बनेगा, ठीक है। और तथा प्रतिबिंब दर्पण के ध्रुव पी और मुख्य एक्सिस, मुख्य फोकस, मुख्य फोकस के बीच दर्पण के पीछे बनता है। तो जो इसके जो इमेज बनेंगे वो पोल, ये पोल ही है, ये हमारा कुछ पोल है, और मुख्य फोकस, फोकस ये है हमारा, इसके बीच में, इसके पीछे बनता है, ठीक है, इसके इस दर्पण के पीछे और इसी बीच में बनता है, ठीक है, इमेज। तो ये आपका जनरल पॉइंट हो गया, इसको आप ध्यान रखें, यानी उत्तल दर्पण को याद रखना बहुत आसान है। इसका हमेशा जो इमेज बनेगा इमेजनरी बनेगा, दूसरा सीधा बनेगा और वस्तु से छोटा बनेगा। अब कुछ हमें पॉइंट याद रखना होगा, स्मरण स्मरणीय तथ्य है ना, point to be remember, PTR है ना, इसको याद करना है, ठीक है। पहले हमारा पॉइंट है अवतल दर्पण में काल्पनिक, आभासी तथा वास्तविक दोनों प्रकार का इमेज बनता है। जैसा कि हम लोग ने ऑल सिक्स केस में देख लिया था, सब सारे केस में किसी में इमेज क्या बन रहे थे, आभासी भी बन रहे थे और किसी में वास्तविक भी बन रहे थे। तो ये दोनों टाइप का इमेज बनता है किसमें, अवतल दर्पण में। उत्तल दर्पण में केवल काल्पनिक बनेंगे, ठीक है, और काल्पनिक प्रतिबिंब हमेशा सीधा बनता है। जो इमेजनरी इमेज बनेंगे वो आपने देखा ही था कि एक्सिस के ऊपर ही बनेंगे, एक्सिस के ऊपर ही, प्रिंसिपल एक्सिस के ऊपर ही, हमेशा मुख्य अक्ष से ऊपर बनेंगे, ठीक है। तो इसलिए इसका जो है ना सीधा बनता है। वास्तविक प्रतिबिंब हमेशा उल्टा बनेगा, जो रियल इमेज बनेगा हमेशा प्रिंसिपल एक्सिस के नीचे बनेगा, that means उल्टा बनेगा, ठीक है। यदि मनुष्य दर्पण में अपना पूरा प्रतिबिंब देखना चाहे तो दर्पण की न्यूनतम ऊंचाई मनुष्य की ऊंचाई लंबाई की आधी होनी चाहिए। तो ये एक कॉन्सेप्ट है जो कि ट्वेल्थ में आपको देखना है ना, height of height of mirror को डिसाइड करने के लिए आपको क्या करना पड़ता है, इमेज जो है ना इमेज इससे एक ऊपर से पास करना पड़ता है उसके मिड पॉइंट से। तो यहाँ से निकल के आता है एक रिलेशन कि आपके पूरे इमेज, यानी अगर आप ये पर्सन हो यहाँ से लेकर के आपकी हाइट है तो इस कंप्लीट हाइट को मिरर में, यहाँ मिरर में देखने के लिए आपकी जो है ना मिनिमम में मिनिमम जो दर्पण की ऊंचाई होगी वो जो हाइट ऑफ मेन के आधी होनी चाहिए। अगर हाइट ऑफ मेन एच है तो एच बाई टू क्या होगी, इमेज सॉरी इसके मिरर की जो लेंथ होगी मिनिमम, ठीक है। ये अब कुछ इंपॉर्टेंट अब कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को देखेंगे। जैसे कि पहला क्वेश्चन है हमारा, मोटर गाड़ी में के सामने लगा रहता है क्या, तो कौन सा मिरर है। तो ये क्वेश्चन जो है ना थोड़ा आधा अधूरा, ठीक है, ये आधा अधूरा है, लेकिन इस इसके कहने का, इस क्वेश्चन का कहने का सेंस है कि जो मोटर गाड़ी में, जैसे मोटर गाड़ी में जस्ट आगे में देखोगे कि बड़े बड़े ट्रक वगैरह में यहाँ एक मिरर रहते हैं जो पीछे की चीज़ों को देखने के लिए यूज इस्तेमाल किए जाते हैं, वो बेसिकली उत्तल दर्पण होता है, उससे रिलेटेड है, ठीक है। तो मतलब मोटर गाड़ी में पीछे को चीज़ों को देखने के लिए साइड मिरर के साइड मिरर के फॉर्म में किसको यूज़ किया जाता है, साइड मिरर के फॉर्म में उत्तल दर्पण को यूज किया जाता है, कॉन्वेक्स लेंस को यूज किया, सॉरी कॉनकेव मिरर को यूज किया जाता है, ठीक है। दूसरा है हमारा उत्तल दर्पण में बना प्रतिबिंब होता है तो हमेशा सीधा होता है, हमेशा सीधा होता है, ये आप ध्यान रखें। थर्ड क्वेश्चन है, आ, किसी दर्पण में बने प्रतिबिंब का आवर्धन सदैव वन हो। आवर्धन क्या होता है, basically M is equal to height of height of image divided by height of object, ठीक है। तो ये आवर्धन कहलाता है। आवर्धन किसमें वन होगा, तो जिसमें हाइट ऑफ इमेज और हाइट ऑफ ऑब्जेक्ट क्या हो, सेम हो, तभी तो इस दोनों का रेशियो कट के आपस में क्या आ जाएगा, वन आएगा। तो आवर्धन वन होने के लिए आ, मतलब क्या होना चाहिए, समतल दर्पण होगा, तभी समतल दर्पण में जो हाइट ऑफ इमेज जितने होते हैं उतने ही हाइट ऑफ, जितने हाइट ऑफ ऑब्जेक्ट होते हैं उतने ही हाइट ऑफ इमेज के बनते हैं, ठीक है। तो समतल दर्पण option C is correct. Next question four है, सर्च लाइट का परावर्तन रिफ्लेक्टर कौन सा होता है, तो ये अभी हम लोगों ने थ्योरी में जस्ट डिस्कस किया है, ये बेसिकली अवतल दर्पण होते हैं। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन फिफ्थ, निम्न में से कौन सही है। तो ये फिफ्थ जो क्वेश्चन है ये बेसिकली डायरेक्टली थ्योरी से पूछा गया है। याद हो relation F is equal to क्या होता है, आर बाई टू एक हमारा रिलेशन है रेडियस का, रेडियस ऑफ कर्वेचर के आधे होते हैं कौन, फोकल लेंथ, ठीक है। तो ये बेसिकली यहाँ से आप लिख सकते हो R is equal to R is equal to F R is equal to यहाँ से क्या है R is equal to two F लिख सकते हो, टू एफ, तो ये R is equal to two F option B is correct. Next question six है, किसी आवर्तन सॉरी अवतल दर्पण द्वारा काल्पनिक आभासी सीधा तथा आवर्धन प्रतिबिंब बनता है जब वस्तु, तो काल्पनिक इमेजिनरी और सीधा बने आवर्धित मतलब उसका जो है ना हाइट क्या हो, चेंज हो जाए, इनिशियल हाइट से बड़ा हो जाए, ठीक है। तो ये वस्तु को कब रखा जाता है, कैसे, कब ये बन, तो दर्पण और फोकस के बीच, दर्पण और फोकस के बीच जब वस्तु को रखा जाता है तब ये देखते हैं कि ये काल्पनिक भी बनता है, सीधा भी बनता है और आवर्धित यानी मैग्नीफाइड इमेज बनते हैं। ओके, क्वेश्चन सेवन में देखें, मोटर गाड़ी के चालक के सामने लगा रहता है, मोटर गाड़ी के चालक के सामने लगा रहता है। अगेन ये पहला क्वेश्चन रिपीट है, इसको इसमें भी उत्तल दर्पण आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन एट है, उत्तर हजामती दर्पण के रूप में किस दर्पण का प्रयोग होता है? तो हजामती दर्पण के रूप में जो है अवतल दर्पण को यूज करते हैं, कॉनकेव मिरर को यूज करते हैं। क्वेश्चन नाइन्थ है हमारा, जो क्वेश्चन नाइन्थ है, नाइन क्वेश्चन में देखें अवतल दूरी की फोकस दूरी दी है, एफ का वैल्यू दिया है, एफ is equal to कितना है हमारा ट्वेल्व सेंटीमीटर। तो कह रहा है वक्रता त्रिज्या, तो वक्रता त्रिज्या में रिलेशन क्या है, F is equal to R by two, R क्या है रेडियस ट्वेल्व है, तो टू, टू that means क्या है सिक्स सेंटीमीटर, तो हमारा ऑप्शन सी करेक्ट है, ठीक है, नाइन्थ का option C. Question number tenth है, क्वेश्चन नंबर टेंथ, यदि एक गोलीय दर्पण की वक्रता त्रिज्या है ना, रेडियस ऑफ कर्वेचर दिया है, वक्रता त्रिज्या कितना फोर्टी सेंटीमीटर, तो उसकी फोकस दूरी होगी। अगेन ये इजी क्वेश्चन हो गया, तो फोकस is equal to क्या होता है R by two, R by two, इसमें आर दिया है that is forty, forty by two that means twenty, forty by two that means twenty, यानी ऑप्शन सी करेक्ट होगा, टेन का सी करेक्ट होगा, ट्वेंटी सेंटीमीटर। क्वेश्चन अलेवन है, दर्पण दाढ़ी बनाने के लिए प्रयुक्त गोलीय दर्पण में सीधा प्रतिबिंब, तो ये बेसिकली दाढ़ी बनाने में सबसे पहले आपको क्या कौन सा दर्पण यूज किया जाता है, तो ये कॉनकेव है ना, कॉनकेव मिरर यूज किया जाते हैं, कॉनकेव that means अवतल दर्पण। तो अवतल दर्पण में कब जो है ना प्रतिबिंब सीधा प्राप्त करने के लिए हमारा क्या कंडीशन है, ऑब्वियसली सॉरी जो हमारा कंडीशन है सीधा प्रतिबिंब प्राप्त करने के लिए कॉनकेव लेंस, कॉनकेव मिरर के केस में वही चीज़ यहाँ पे पूछा गया है, लेकिन थोड़ा घुमा करके पूछा गया है। यहाँ पे डायरेक्टली आपको अवतल दर्पण नहीं बोला गया है, सिंपली बोला गया है दाढ़ी बनाने के लिए प्रयुक्त गोलियाँ दर्पण में सीधा प्रतिबिंब प्राप्त करने के लिए चेहरे को रखना पड़ेगा। तो ये जो चेहरे को रखना पड़ेगा वो बेसिकली देखिए पहला है ऑप्शन ए है हमारा, ऑप्शन ए है दर्पण के वक्रता केंद्र पर है ना, सेंटर ऑफ कर्वेचर पे। दूसरा है दर्पण के वक्रता केंद्र के बराबर, तीसरा है दर्पण के वक्रता केंद्र और मुख्य फोकस के बीच में, और चौथा है हमारा दर्पण के मुख्य फोकस और ध्रुव के बीच में। तो पोल और पोल और फोकस के बीच में जब रखोगे तो इमेज बनता है सीधा, ठीक है, इमेज बनता है सीधा, तो ऑप्शन डी करेक्ट है। <clears throat> नेक्स्ट क्वेश्चन है ट्वेल्थ हमारा, एक गोलियाँ दर्पण में पाँच सेंटीमीटर की दूरी पर रखी एक वस्तु का बिंब का प्रतिबिंब दर्पण से तीस सेंटीमीटर बनता है दूर, ठीक है, गोलीय दर्पण के पाँच सेंटीमीटर दूरी पर, ये ये क्या है, गल, जो वस्तु है ये वस्तु का ये यू दिया हुआ है, इमेज सॉरी ऑब्जेक्ट डिस्टेंस, और जो इमेज बनता है वो तीस सेंटीमीटर दूरी पर उसी ओर बनता है। तो जिधर ऑब्जेक्ट रखी है उधर ही इमेज बनता है, that means we है ये दिया हुआ, जिस ओर वस्तु का तो आवर्धन है, तो आवर्धन में क्या बेसिकली रिलेशन है, एम इज इक्वल टू होता है माइनस we by you, है ना, माइनस we by you. यहाँ से आप कह सकते हो तो यहाँ पे आप देखो माइनस we by you होता है तो माइनस we के जगह पे आप क्या पुट करोगे? माइनस थर्टी, है ना? Minus thirty divided by U के जगह पे आप फाइव पुट करोगे तो ये क्या हो गया? माइनस सिक्स आ गया। ये कितना आ गया? माइनस सिक्स। तो ऑप्शन बी करेक्ट है ट्वेल्व क्वेश्चन का। ट्वेल्थ नंबर क्वेश्चन का ऑप्शन क्या है? बी करेक्ट है माइनस सिक्स। निकल के आवर्धन क्या निकल के आएगा? Minus six. Okay, question thirteen देखें। गोलीय दर्पण की फोकस दूरी उसकी वक्रता त्रिज्या की आधी होती है। ये तो डायरेक्टली थ्योरी पे है ना, F is equal to R by two होता है ना, आर बाई टू होता है, ठीक है, ये रिलेशन ध्यान रखें। क्वेश्चन 14 है, एक समतल दर्पण का पर अपतरित किरण है ना, अपतरित किरण 60 डिग्री है तो कोण बनाती है, तो अब परावर्तन कोण होगा, तो परावर्तन कोण भी सेम होगा, है ना। आपको पता हो समतल दर्पण में जितने से एंगल अगर इंसिडेंस हो रहा है ना, अपतरित किरण अगर 60 डिग्री है तो परावर्तित कोण भी 60 डिग्री ही होगा, रिफ्लेक्टेड एंगल भी 60 डिग्री होगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन 15 है। अब ये 15 क्वेश्चन है, एक 2 सेंटीमीटर लंबी वस्तु को 10 सेंटीमीटर फोकस दूरी वाले अवतल दर्पण में 15 सेंटीमीटर की दूरी पर स्थापित किया गया है, तो प्रतिबिंब दर्पण की कि, से कितनी दूरी पर बनेगा? तो ये बेसिकली इसमें फोकस लेंथ दिया हुआ है, फोकस जो है ना फोकल डिस्टेंस वो 10 सेंटीमीटर दिया हुआ है, और अवतल की जो दूरी है ना यू, यू दिया हुआ है, ऑब्जेक्ट डिस्टेंस कहाँ पर रखा गया है वो 15 सेंटीमीटर। यहाँ से आप भी आसानी से निकाल सकता है प्रतिबिंब कितनी दूरी पर बनेगा, तो ये भी निकालना है। तो भी का हम लोग मिरर फॉर्मूला जानते हैं, one by V plus one by U is equal to one by F होता है, और इसमें सारे चीज़ पॉजिटिव होते हैं। अवतल दर्पण में के केस में सारे चीज़ पॉजिटिव होते हैं। तो वन बाई we को यहाँ से ऐसे लिखा एज it is, तो one by F minus one by U लिया। अब वन बाई एफ की जगह पे आप क्या पुट करोगे, one by ten minus one by fifteen. जब इसको सॉल्व करोगे तो ये वन बाई थर्टी आएगा। यहाँ से वन बाई we क्या आएगा थर्टी, तो that means we को रिसिप्रोकल करेंगे तो V is equal to thirty centimetre निकल के आ गया हमारा यहाँ से, ऑप्शन सी करेक्ट है। ओके, क्वेश्चन सिक्सटीन है, मोटर वाहन के पीछे का दृश्य दिखने वाला दर्पण होते हैं। तो ये बेसिकली जो पीछे की चीज़ों को देखने के लिए हम लोग उत्तल दर्पण का यूज़ करते हैं, है ना। बैक साइड मिरर के फॉर्म में हम लोग मोटर वाहन में उत्तल दर्पण का यूज़ करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन 17 है, 1.5 मीटर लंबे व्यक्ति को उस अपने संपूर्ण प्रतिबिंब देखने के लिए आवश्यक प्रति आवश्यक दर्पण का न्यूनतम लंबाई होना चाहिए। तो आपको पता होना चाहिए कि पूरे के पूरे देखने के लिए, पूरे इमेज किसी भी आदमी को देखने के लिए उसके हाइट के आधे का के लेंथ का मिनिमम उसका मिरर होना चाहिए। तो 1.5 मीटर है तो इसको 1.5 में 2 से डिवाइड दे देंगे तो ये हमारा क्या निकल के आ जाएगा, आ, आ, क्या मिरर का क्या हाइट होना चाहिए, तो ये निकल के आ जाएगा। तो 17 का जो है ऑप्शन सी करेक्ट है, option C that is zero point one seven, zero point seven five metre minimum length होना चाहिए, न्यूनतम लंबाई होनी चाहिए किसकी, मिरर की, ताकि आप पूरे एक 1.5 मीटर वाले लंबे व्यक्ति को आप पूरे कंप्लीटली देख सको, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कार के हेडलाइट में दर्पण का प्रयोग होता है। तो ये बेसिकली जो होते हैं वो परवलयकाल परवलयाकार अवतल दर्पण का यूज़ होता है ना, अवतल दर्पण का यूज़ होता है कार के हेडलाइट में, ओके। क्वेश्चन नंबर 19 है, निम्नलिखित में से दर्पण सूत्र को निरूपित करता है, तो one by V plus one by U is equal to one by F, ये हमारा ऑप्शन ए करेक्ट है, 19 का ऑप्शन ए करेक्ट है। 20 क्वेश्चन देखें, आ, कौन सा दर्पण समांतर किरण पुंज को अपसारित कर देता है, तो पैरेलल जो रे ऑफ बीम आएँगे तो उसको रिटर्न कर देते हैं, ये है बेसिकली अवतल उत्तल दर्पण है ना, ऑप्शन सी करेक्ट है 20 के, ठीक है। तो आप आज के वीडियो में इतना ही। आज जो है हम लोगों ने मिरर से रिलेटेड जितने भी कॉन्सेप्ट थे उसको हम लोगों ने डिस्कस किया और उस पर कुछ इंपॉर्टेंट ट्वेंटी क्वेश्चन करा जो कि प्रीवियस ईयर के किसी ना किसी एग्जामिनेशन में पूछे गए थे। तो होप कि आपको सारे चीज़ें समझ में आएँगे। अगर आपको कुछ चीज़ समझ में नहीं आ रहे हैं तो आप हमें कमेंट सेक्शन में कि बताएँ कि कौन सा पार्ट आपको समझ में नहीं आ रहा है, सो that कि मैं आपको एक्सप्लेन कर दूंगा दोबारा। और आपको बता दूं कि अगर आप एस के लिए प्रिपरेशन कर रहे हैं तो हमारे कंपटीशन, हमारे जो Competition Hub का जो वेबसाइट है जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है, वहाँ पे ऑनलाइन टेस्ट सीरीज का वो किया गया है। अगर आप प्रिपरेशन कर रहे हैं सीरियसली तो आप वहाँ जाकर के डेमो टेस्ट दे सकते हैं और टेस्ट पसंद आने के बाद उस टेस्ट पैकेज को परचेज भी कर सकते हैं। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, वीडियो में। तब तक के लिए bye bye, see you in next video, bye bye.